राष्टिये शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शेक्षिक प्राध्योगी की संस्थान दोरा प्रस्तु थे किशोर बच्चों हेतु मनोरंजन और ज्ञान से भरपूर रेडियो पत्र का किशोर जगत इस शंखला में सुनते हैं कारिक्रम रानी लक्ष्मी बाई इतना मज़ा रहा है हाथी की सवारी में है ना ना मुझे भी हाथी की सवारी बहुत अच्छी लगती है नाना मुझे भी बिठाओ ना अपने हाथी पर मैं क्यों बिठाओ तुम्या मनु आ अच्छा नाना मुझे तो बिठाओगे ना हाँ तात्या क्यों नहीं पर थोड़ी देर बाद नाना मुझे भी बिठा लो ना ये मेरा हादी है मैं क्यों बिठाओं नाना तो नीचे नाना तो उपर ना काका काका अरे अरे क्या हुआ मनु बेटी देखिए नाना हाथी पर सवार होकर घूमने जा रहे हैं मैं भी हाथी की सवारी करूंगी उन्हें रोके ना रे रे बेटी वो देख हाथी तो काफी आगे निकल गया है आप पुकारिये तो हाथी को अभी वापस बुलाओ अभी बुलाओ अभी बुलाओ बेटी हाथी की सवारी तो राजा लोग करते हैं तू ठेरी गरीब ब्रहमन की बेटी भला तेरे भाग्ये में हाथी की सवारी कहां अच्छा ये बात है तो लगी शर्ट मैं आपको एक नहीं दस-दस हजार हातियों की सवारी करके दिखाऊंगी हां तेरे मूं में घी शक्कर विटी ये थी लक्षमी बाई जिनका बच्पन का नाम था मनू मनू का जन्म 19 नवंबर 1835 में काशी के एक ब्राह्मन परिवार में हुआ था मनू जब छोटी थी तो इनकी माता भागी रथी बाई का देहान थो गया पिता मोरोपंत ने इनका लालन बालन किया मनू ने रणविद्या, धनुष चलाना, बंदूग चलाना, अश्वा रोहन, कुष्टी, शिकार खेलना, नकली युद्ध करना तथा व्योहू की रचना करना भली प्रकार सीख लिया उस समय बाल विवाह की प्रत्था थी, इसलिए मनू जब छोटी उमर की ही थी, तो उनका विवाह गंगा धर राओ के साथ हो गया विवाह के पश्चात मनू का नाम लक्ष्मी बाई रखा गया लोगों ने जैजैकार की महराज गंगा धर राओ की महराणी लक्ष्मी बाई की महराज गंगा दर्राव की, महराज गंगा दर्राव की, रानी के दर्शन के लिए दासियों ने रानी को घेर लिया तुम लोग कौन हो? सरकार, हम लोग तो आपकी दासिया हैं जी सरकार दासिया नहीं, तुम लोग तो मेरी सक्या हो, अपने अपने नाम तो बताओ जी, मेरा नाम सुन्दरी, ये काशी बाई, और ये सरकार में जूही हूँ तुम लोगों को घुरसवारी आती है? सुन्दरी को तो गुर्सवारी बहुत अच्छी आती है हम लोगों को भी आती है थोड़ी थोड़ी आती है अच्छा क्या तलवार कटार भी चला लेती हो नहीं मैं तुम्हें सब सिखाऊंगी कम से कम तुम अपनी रक्षा तो कर सको बच्पन की सीखी रणविद्या रानी के बहुत काम आई रानी ने वीरांगनाओं की एक फौज तयार कर ली और रानी राज्य के सभी कामों में रुची लेने लगी कुछ समय बाद रानी के एक पुत्र पैदा हुआ पर कुछी दिनों के बाद उसकी मृत्य हो गई गंगाधार राओ इस धक्के को सेह न सके और बीमार रहने लगे एक दिन गंगाधार राओ ने रानी से कहा लक्षमी अब मैं अधिक दिनों तक जीवित नहीं रह पाऊंगा ऐसा ना कहें महाराज आप चल्दी ठीक हो जाएंगे तुम कुछ भी कहो लेकिन मेरी बात सत्य होगी मैं मैं बिना पुत्र के नहीं मरना चाहता हूँ मैं किसी बालक को खोद लेना चाहता हूँ राजा ना मुझे इसमें कोई आपती नहीं है गोद लिये हुए बालक का नाम दामोदर राव रखा गया कुछ समय पश्चात गंगा धर राव के मृत्थी हो गई अंग्रेजों ने बालक दामोदर राव को गद्धी पर बैठने की अनुमती नहीं दी अंग्रेजों ने जहांसी को अपने राज्ज में मिला लिया राणी को पेंशन दे दी गई इस से राणी खुश नहीं हुई 1857 में राणी ने सेना का संगठन किया और पहला युद जहांसी के किले में हुए राणी बहुत बहादुरी से लड़ी उन्होंने जिया जी राव सिंधिया और जनरल स्मित को हराया युद्ध के दौरान राणी ने अपने पुत्र दामुद राव को पीट से बाध लिया था अचानक राणी को गोली लगी और राणी कोई परवाह किये बिना लड़ती रहें और सेनिको का होसला बढ़ती रहें जान पर फेल जाओ सेनिको यह आजादी की लडाई है हम इसमें शहीद हो जाएंगे लेकिन पीछे नहीं होटेंगे हमारे भीतर देश भक्ति की आग जल रही है इस से हम तुसमने को जुलसा देंगे पर दुरभाग्य से उनका नया घोड़ा नाला पार न कर सका रानी जान गई कि अब युद्ध में जीतना कठिन है गिरते गिरते रानी ने अपने सहयोगी से कहा रामचंद तुमसे एक बात कह रही हूं मारानी शत्रू मेरे शरीर को हाथ ना लगाने पाए यह मारानी यह मेरी अंते मिच्छा है मारानी यह मारानी यह मारानी रामचंद रानी के मृत शरीर को गंगादास की कुटिया में ले गए गंगादास ने मृत रानी के मुह में गंगा जल डाला अपनी कुटिया की घास फूस डाल कर रानी की चिता को आग लगा दी और इस तरहें रानी वीर गति को प्राप्थ हुई घायल होकर गिरी सिंगनी उसे वीर गति पानी थी गुंदेले हर बोलों के मूँ हमने सुनी कहानी थी उबलडी मरदानी वोतो रासिवाली रानी थी रानी लक्ष्मी बाई विशे संयोजन अम्रेंद्र बहरा आलेक सुधा भटनागर कलाकार सुचित्रा गुप्ता नीरश्यर्मा सुरेश शास्त्री राजेश आहुजा भगवान्दा स्वध्वा पल्लवी पायल और आर्तिबक्षी नन्यंकन दीपक पांडे नर्माण सहयोग दावु देयाल चत्रोवेदी तथा नर्माण इवं प्रस्थुती वंदना अरिमर्दन